बच्चों, आज हम चर्चा करेंगे पशु संसाधन पर। ये हम सभी को पता है कि किसी भी देश के लिए वहाँ के जो पशु हैं, पशु जो संसाधन होता है वो एक महत्वपूर्ण संसाधन है। क्यों? क्योंकि पशुओं से हमें खाल प्राप्त हो रहा है, ऊन प्राप्त हो रहा है, खाद्य पदार्थ प्राप्त होते हैं। और विशेषकर जब हम अपने भारत देश की बात करते हैं तो हमारा भारत देश एक विकासशील देश है और साथ ही साथ कृषि कृषि प्रधान देश है। तो हमें पता है कि कृषि कार्य में पशुओं की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। कृषि कार्य में चाहे वो हल खींचने के लिए हो किसी भी राष्ट्र में, या सामान को ढोने के लिए, सामान ढोने की बात हो, या फिर गन्नों की पेराई करने के लिए, कुओं से पानी खींचने के लिए, या गाड़ी के वाहक के रूप में, किसी भी रूप में हम देखें तो पशुओं का बहुत अधिक उपयोग जो है वो किया जाता है। हम देखते हैं पशुओं के गोबर से हम उत्तम खाद का निर्माण तो करते ही हैं और साथ ही साथ हम इससे गोबर गैस का भी निर्माण करते हैं। और हमने जब ऊर्जा संसाधन के विषय में बात की थी तो इस बात को हमने और अच्छे से देखा था कि जो गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत के रूप में ये घरेलू ईंधन के रूप में हमारे लिए एक बहुत अच्छा जो है विकल्प है। हम देखते हैं भेड़ें जो होती हैं, भेड़ जो पशु होते हैं उनसे हम ऊन प्राप्त करते हैं और ऊन, उस ऊन के द्वारा हम चाहे कंबल है, कपड़े हैं और विभिन्न प्रकार के जो वस्त्र हैं वो तैयार करते हैं। अब हम ये देखते हैं हमारे भारत देश में पशुओं से करोड़ों की जो है आय प्राप्त होती है और ये आय जो है वो पशुओं से प्राप्त खाद्य सामग्री के रूप में हो, चाहे उनकी खाल के रूप में, उनकी हड्डियों के रूप में, या हम बात कर सकते हैं उनके बाल, मांस, ये सभी रूप में प्रत्यक्ष रूप से जो है इनका उपयोग करके हम पशुओं से आय प्राप्त करते हैं। और जब हम भारत देश में देखते हैं तो कृषि, कृषि आय का जो लगभग 10% है वो पशुओं के माध्यम से प्राप्त किया जाता है। हमारा भारत देश जो है वो विश्व में जो जितने भी पशु हैं उन सभी में, या हम ये कहें कि विश्व में सबसे अधिक पशुओं की संख्या जो है वो भारत में हमें देखने को मिलती है। और इन पशुओं में भी विश्व में जितनी भी भैंसें हैं उन कुल भैंसों का लगभग संतावन प्रतिशत जो है वो भारत में मिलता है और गाय बैलों का 15% हमारे भारत में मिलता है।
अब हम ये देखते हैं कि जो भारत में ही अलग-अलग क्षेत्र हैं जहाँ पर पशु जो हैं वो अलग-अलग प्रकार के पशु हमें देखने को मिलते हैं और पशुचारण या पशुपालन का जो कार्य है उन क्षेत्रों में किया जाता है जिन क्षेत्रों में हम देखेंगे कि कृषि कार्य के अनुकूल परिस्थितियाँ नहीं बन पाती हैं। तो हम पशुओं के जो विभिन्न क्षेत्र हैं उनके विषय में बात करते हैं। पहला हम देख रहे हैं हिमालय पर्वतीय क्षेत्र। हिमालय जो पर्वतीय क्षेत्र है, हमें पता है कि पूरी तरह से एक पर्वतीय, पठारी और उबड़ खाबड़ भूमि वाला क्षेत्र है। और हम देखते हैं कि यहाँ पर जो चूँकि उबड़ खाबड़ भूमि का क्षेत्र है तो यहाँ भेड़ और जो बकरियाँ हैं वो मुख्य पशु के रूप में हमें देखने को मिलती हैं। हिमालयी नस्ल की जो बकरियाँ हैं वो हमें हिमाचल प्रदेश, हम बात करें पंजाब और हरियाणा और साथ ही साथ जो कश्मीर है यहाँ भी हमें मिलती है। इस क्षेत्र के अंतर्गत हम देखते हैं आपका नेपाल है, भूटान है, उत्तर प्रदेश का जो कुमाऊं वाला क्षेत्र है और साथ ही साथ गढ़वाल जिला, उत्तर प्रदेश का कुमाऊं और गढ़वाल जिला और हिमाचल प्रदेश का शिमला और कुल्लू कांगड़ी की हम बात करते हैं और जम्मू कश्मीर जो है वो इस हिमालय पर्वत हिमालय पर्वतीय क्षेत्र के अंतर्गत शामिल किए जाते हैं। इन बकरियों से जो है वो दूध, बाल है ना, और यहाँ पर जो भेड़ें पाली जाती हैं प्रमुख रूप से, वहाँ पर उनसे हम देखते हैं उस ऊन, उन, उन भेड़ों से हम ऊन और दूध जो है वो प्राप्त करते हैं। हिमालय क्षेत्र की जो जलवायु हमें पता है कि बहुत ही शीतल और ठंडी है, तो इस शीतल जलवायु या ठंडी जलवायु के क्षेत्र में आ, का जो क्षेत्र होता है ये भेड़ को पालने के लिए बहुत ही उपयुक्त होता है और इसीलिए हमें इस हिमालय पर्वतीय क्षेत्र में प्रमुख रूप से पशुओं की जब हम बात करेंगे तो भेड़ और बकरियां हमें प्रमुखता से यहाँ मिलती हैं। अब दूसरा जो क्षेत्र है हमारा उत्तरी शुष्क जलवायु क्षेत्र। आ, हम इस क्षेत्र की जब बात करते हैं तो देखते हैं कि यहाँ पर वर्षा की कमी है, बहुत अधिक वर्षा नहीं है, आ, नहीं होती है, इसलिए वर्षा के अभाव में आ, यहाँ की जलवायु जो है वो शुष्क है। और जिसमें प्रमुख रूप से इन शुष्क जलवायु वाले क्षेत्र में हम देखते हैं हमारा पंजाब है, हरियाणा है, दिल्ली की हम बात करते हैं, साथ ही साथ जो राजस्थान है और गुजरात और पश्चिमी उत्तर प्रदेश, और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के साथ ही मध्य प्रदेश भी जो है वो इस पश्चिमी भाग के अंतर्गत आते हैं।
ये जो है ये भारत के प्रमुख पशु संसाधन वाले क्षेत्र हैं, क्योंकि हमने देखा यहाँ पर बारिश जो है वो कम होती है और चूँकि हम भूगोल के छात्र हैं तो हमें पता है जहाँ पर वर्षा की मात्रा कम होती है वहाँ पर हमें घास क्षेत्र है जो है वो छोटे-छोटे घास के क्षेत्र देखने को मिलते हैं और ये हमारे उत्तम चारागाह होते हैं। तो इन आ, हम जब उत्तरी शुष्क जलवायु क्षेत्र की बात कर रहे हैं तो हम देखते हैं यहाँ पर वर्षा के अभाव में चारागाह जो है वो अधिक विकसित रूप में हमें देखने को मिलते हैं। यहाँ पर पर्याप्त चारा मिलता है और इसी कारण यहाँ के जो पशु हैं वो हम कह सकते हैं कि हिष्ट-पुष्ट और अधिक दूध देने वाले बलवान भी होते हैं और ये जो है इन पशुओं से हमें बहुत अधिक दूध भी मिलता है। जब हम पंजाब और हरियाणा की बात करते हैं तो यहाँ पंजाब और हरियाणा में जो साहिवाल नस्ल होती है और नीली नस्ल की जो गायें हैं ये प्रमुख रूप से देखने को मिलती हैं। इनसे बहुत अधिक मात्रा में हमें दूध मिलता है। हम दिल्ली क्षेत्र में देखते हैं तो दिल्ली क्षेत्र में ही जिस प्रकार पंजाब और हरियाणा में हमें पशुपालन जो है वो अधिक विकसित रूप में देखने को मिलता है, उसी प्रकार दिल्ली में भी इसका अच्छा खासा विकास हुआ है और यहाँ भी जो गाय भैंसें हैं इनसे दूध जो है वो प्रमुख रूप से प्राप्त किया जाता है। हम राजस्थान को देखते हैं तो राजस्थान में भेड़ें और गायें पाली जाती हैं और यहाँ पर नागौरी है, हरियाणी है, हरियाणी के बाद अलवर है, मेवाती है या रवा। यहाँ पर इस नस्ल की जो गायें हैं ये प्रमुखता से पाली जाती हैं और इन सब के अतिरिक्त भी हमें यहाँ पर भेड़ें, बकरी, ऊँट और घोड़े जो हैं ये पशु प्रमुखता से मिलते हैं। तीसरे क्षेत्र की जब हम बात करते हैं तो यहाँ पर देखते हैं आर्द्र जलवायु के क्षेत्र। आर्द्र जलवायु के क्षेत्र के अंतर्गत भारत का जो पूर्वी है, पूर्वी हिस्सा और पश्चिमी क्षेत्र आर्द्र जलवायु के क्षेत्र के अंतर्गत आता है। इसमें हम देखते हैं आपका आंध्र प्रदेश है, केरल है, तमिलनाडु की हम बात करें, महाराष्ट्र है आपका, ओडिशा है, ये सभी जो क्षेत्र हैं, जो तटीय हिस्से हैं, ये आपके आर्द्र जलवायु के क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। इस क्षेत्र में हम देखते हैं कि चारे का अभाव होता है और विशेष रूप से हरे चारे का हमें यहाँ पर अभाव मिलता है। इसलिए यहाँ जो पशु मिलते हैं वो बहुत ही कमज़ोर होते हैं और उन्हें उन पशुओं से दूध की प्राप्ति भी हमें बहुत कम होती है। इसलिए प्रमुख रूप से ये पशु जो है वो यहाँ कृषि कार्य में लिए जाते हैं या उसमें उपयोग किए जाते हैं। जब हम आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु की बात करते हैं तो आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु में आपके देवनी, देवनी, ओंगोल और कृष्णा वैली नस्ल की जो है प्रमुख रूप से गायें मिलती हैं। इसके अतिरिक्त यहाँ पर बैल और भैंसें भी आ, होती हैं। यहाँ हम देखेंगे कि जो अधिक वर्षा वाले क्षेत्र हैं वहाँ पर बंगाली नस्ल की जो भेड़ें हैं वो पाली जाती हैं। इसमें आ, इन भेड़ों में जो बंगाली नस्ल की भेड़ें होती हैं उनमें मांस जो है वो हमें बहुत अधिक मात्रा में प्राप्त होता है। और जब हम बिहार की बिहार को देखते हैं तो बिहार में बैल है, गाय है और भैंसें पाली जाती हैं और इन पशुओं से यहाँ पर दूध प्राप्त किया जाता है। और दूध प्राप्त करने के साथ साथ यहाँ ये कृषि कार्य में भी उपयोग में लाए जाते हैं। चौथा क्षेत्र हम देखते हैं आपका मध्यम वर्षा का क्षेत्र। आ, हमने देखा कि जो शुष्क जलवायु वाले क्षेत्र थे वहाँ पर आ, जो चारा है प्रमुखता से मिलता था और इसके कारण वहाँ के जो पशु हैं वो बहुत ही बलवान और अधिक दूध देने वाले होते थे। आर्द्र जलवायु के क्षेत्र में हमने देखा कि वहाँ पर एक दलदली क्षेत्र जो है वो विकसित हो जाता है, जिसके कारण वहाँ पर हरे चारे का प्रमुख रूप से हमें अभाव मिला था और इसी कारण वहाँ पर के पशु जो है वो कमज़ोर होते हैं और प्रमुख रूप से वो पशु कृषि कार्य में ही उपयोग किए जा रहे थे। हम मध्यम वर्षा वाले क्षेत्र की बात करते हैं तो इसमें हम देखते हैं मध्यम वर्षा के क्षेत्र के अंतर्गत ऐसे जी ऐसे जो राज्य हैं वो आएँगे जहाँ पर ना तो बहुत कम बारिश ना बहुत अधिक वर्षा होगी। इसके अंतर्गत आपके मध्य प्रदेश और आंध्र प्रदेश का आपका पश्चिमी हिस्सा, साथ ही साथ कर्नाटक और पूर्वी महाराष्ट्र पूर्वी महाराष्ट्र और पश्चिमी तमिलनाडु सम्मिलित है। इसमें हम देखते हैं कि जो मानसूनी हवाएँ होती हैं तो जब हम महाराष्ट्र के पूर्वी हिस्से की बात कर रहे हैं या फिर तमिलनाडु के पश्चिमी हिस्से की बात कर रहे हैं या फिर कर्नाटक के पूर्वी हिस्से की बात, तो हम ये देखते हैं कि ये जो पूरा क्षेत्र है ये दक्षिण पश्चिमी मानसून के वृष्टि छाया वाले क्षेत्र में पड़ता है। इसलिए इन राज्यों के पश्चिमी हिस्से में तो बारिश अच्छी होती है, लेकिन जैसे ही पूर्वी हिस्से में जाएँगे तो यहाँ पर बारिश की मात्रा जो है वो कम हो जाती है। इन क्षेत्रों में हम देखेंगे प्रमुख रूप से गाय, भैंस, भेड़ें और बकरियाँ जो है वो पाली जाती हैं। मध्य प्रदेश में जो गोली है, मालवी और नेवारी नस्ल की जो गायें हैं ये प्रमुख रूप से पाली जाती हैं। साथ ही साथ हम देखेंगे इन गायों के साथ यहाँ पर भेड़ और बकरियों का भी जो है पालन किया जाता है। महाराष्ट्र में हम देखेंगे तो यहाँ पर डांगी और खिलारी नस्ल की गायें पाली जाती हैं और नागपुरी नस्ल की जो है भैंसों का पालन किया जाता है।
इस राज्य में हम देखेंगे सूरती नस्ल की बकरियाँ और दक्कनी भेड़ें, भेड़ें जो होती हैं उनकी हमें प्रमुखता देखने को मिलती है। जब हम आंध्र प्रदेश में चले जाते हैं, आंध्र प्रदेश है, तमिलनाडु है और कर्नाटक राज्य में, तो यहाँ पर हम देखेंगे देवनी है, ओंगोल है, कृष्णा वैली और हलीकर, ये जो नस्ल की गायें हैं और टोडा, परलाकी, तेलंगाना और एलिचपुरी नस्ल की जो है भैंसों की अधिकता हमें मिलती है या इनका पालन जो है वो यहाँ पर इन्हें पाला जाता है। इस नस्ल की भैंसों के साथ ही साथ हम देखते हैं दक्कनी और नेलोरी नस्ल की भेड़ें और अलग-अलग नस्ल की बकरियों का पालन इस क्षेत्र में किया जाता है। अभी हमने बात की थी कि भारत में विश्व के सबसे अधिक पशु जो हैं वो पाए जाते हैं और विश्व में जितनी भी गायें हैं उन गायों का लगभग सत्रह प्रतिशत, भैंसों का लगभग पचास प्रतिशत जो है हमें भारत में मिलता है। लेकिन पशु सबसे अधिक पाए जाते हैं, लेकिन यहाँ के पशुओं पशुओं की जो किस्म है वो निम्न कोटि की है, मतलब ये बहुत ही दुर्बल होते हैं यहाँ के जो पशु हैं। तो हम ये देखते हैं अगर देश के विभिन्न राज्यों की हम बात करें, यहाँ पर गाय, बैल और विभिन्न प्रकार के जो पशु पशु हैं उनके वितरण की जब हम बात करते हैं तो देखते हैं कि उत्तर प्रदेश में उत्तर प्रदेश में इनकी संख्या जो है वो सबसे अधिक मिलती है। उत्तर प्रदेश में हमें गाय बैल की संख्या लगभग पंद्रह प्रतिशत है और ये पूरे भारत में सर्वाधिक है। मध्य प्रदेश में चौदह प्रतिशत, बिहार की हम बात करें तो नाइन पॉइंट टू परसेंट है, महाराष्ट्र में एट पॉइंट एट परसेंट और आंध्र प्रदेश में सेवन पॉइंट थ्री परसेंट और राजस्थान में सेवन पॉइंट टू परसेंट। ये अलग-अलग राज्यों में हमने प्रतिशत देखा पशुओं का। भैंस की भी हम संख्या देखें तो भैंस की जो संख्या है वो भी हमें उत्तर प्रदेश में ही सबसे अधिक मिलती है और ये कुल का मतलब पूरे भारत देश की जितनी भी भैंसें होंगी उनका कुल 22 प्रतिशत जो है वो उत्तर प्रदेश में मिलता है। और इसके अतिरिक्त जो भैंसें हैं उनकी अधिक संख्या हमें पंजाब है, हरियाणा है, आंध्र प्रदेश है, बिहार, राजस्थान, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश में मिलती है। अगर हम भेड़ों की बात करें तो कुल जो भेड़ें मिलती हैं हमारे भारत देश में उनका लगभग 60 प्रतिशत जो है वो आपके राजस्थान, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु ये तीन राज्यों में प्रमुख रूप से पाई, पाली जाती हैं। यहाँ की जो भेड़ें होती हैं वो बहुत अच्छी किस्म की होती हैं, इनसे बहुत अच्छे किस्म की जो ऊन है वो प्राप्त की जाती है। और जब हम बकरियों की बात करें तो बकरियाँ मुख्य रूप से राजस्थान, महाराष्ट्र, बिहार और उत्तर प्रदेश में प्रमुखता से पाली जाती हैं। घोड़े, खच्चर हैं, इनकी जब हम बात करते हैं तो ये भी आपके उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र में हमें अधिक मिलती हैं। अब हम ये तो संख्या की बात हो गई और प्रतिशत कि किन किन क्षेत्रों में और किन किन राज्यों में कितना प्रतिशत है, है जो हमें भारत देश के कुल पशुओं का मिलता है। अब हम ये देखते हैं, चूँकि हमारा देश जो है, हमने अभी बात की थी कि विश्व में पहले नंबर पर है, मतलब सबसे अधिक पशु हमें भारत में देखने को मिलते हैं, लेकिन यहाँ पर पशुओं से संबंधित हमें बहुत अधिक जो समस्याएँ हैं वो भी मिलती हैं और इन्हीं समस्याओं के कारण यहाँ पर पशुओं की जो क्वालिटी है, मतलब इनकी जो किस्म है, वो बहुत निम्न कोटि की मिलती है। तो हमारे भारत में पशुओं से संबंधित कौन-कौन सी समस्याएँ हैं इस पर देख लेते हैं। प्रमुख रूप से चार समस्याएँ मिलती हैं हमें। पहला तो इनकी अनियंत्रित संख्या है, दूसरा देश में चारागाह का अभाव, और तीसरा हमारे देश में पशुओं की उन्नत किस्म जो है या उन्नत नस्ल की कमी है, और चौथा जो है यहाँ पशुओं में मिलने वाले या संक्रामक रोगों के फैलाव की है। तो इन सब पर हम विस्तार से चर्चा करते हैं, लेकिन इससे पहले हम बात कर लेते हैं कि आ, हमारे देश में विश्व के विश्व का जो लगभग एक चौथाई पशु है, पशुओं का समूह है, वो हमारे देश में पाला जाता है। और हम देश में जब देखते हैं, अपने भारत में बात करें तो पशुओं का जो प्रति 100 हेक्टेयर भूमि पर घनत्व 130 है, मतलब प्रति 100 हेक्टेयर भूमि पर 130 पशुओं का दबाव जो है हमारे देश की भूमि पर पड़ता है। मतलब प्रति 100 हेक्टेयर भूमि पर 130 पशु जो हैं वो पाले जाते हैं। इससे हमें अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि हमारे देश की भूमि पर पशुओं का जो दबाव है, उनके घनत्व का दबाव जो है वो कितना अधिक पड़ रहा है। और इस बात का अंदाज़ा हम और अधिक तब लगा सकते हैं जब इन, जब इन्हें हम अपने विश्व के अन्य देशों से तुलना करते हैं। ये जो घनत्व है, जब हम न्यूजीलैंड की बात करते हैं तो यहाँ पर प्रति 100 हेक्टेयर पर 46 पशुओं का घनत्व मिलता है। संयुक्त राज्य अमेरिका की हम बात करेंगे तो यहाँ पर 22 प्रति 100 हेक्टेयर पर 22 पशुओं का घनत्व है। ऑस्ट्रेलिया में ये संख्या जो है वो सिर्फ 4 है। तो इस बात से हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अन्य देशों की अपेक्षा हमारे देश की भूमि पर पशुओं का कितना अधिक दबाव पड़ रहा है। और इसी बात को हम अपने समस्या से संबंधित जो आपका पहला पॉइंट है, या हम चारों ही पॉइंट पर समझेंगे, लेकिन इसे बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया जा सकता है, जो हमारा पहला पॉइंट है, अनियंत्रित संख्या। चूँकि हमारा देश जो है वो जनसंख्या के हिसाब में इसका विश्व में दूसरा स्थान है, तो जनसंख्या तो लगातार बढ़ती ही जा रही है और साथ ही साथ इस देश की भूमि पर पशुओं के घनत्व का भी बहुत अधिक दबाव है। तो भाई रहने के लिए जगह तो सभी को चाहिए, तो भूमि पर जब दबाव पड़ रहा है तो उनके उचित रहने का जो स्थान है और साथ ही साथ हम उनके पालन पोषण की भी बात करेंगे, तो ये सभी असुविधाएँ जो हैं ये हमें उनकी अनियंत्रित संख्या या बहुत अधिक मात्रा जो है पशुओं की हमारे देश में जो मिलती है उसके कारण ये सभी समस्याएँ जो हैं वो उपलब्ध हो पाती हैं। भाई मनुष्यों के रहने के लिए ही आवास की कमी हो रही है और पशुओं की भी उतनी अधिक मात्रा हो रही है, तो लगातार तो हम जो चारागाह भूमि है, कृषि भूमि है हमारे देश में, उनको आवास में और उद्योगों में बदलते जा रहे हैं। तो हम इन पशुओं की जो हमारी संख्या हमारे देश में मिल रही है उनके लिए हम चारागाह भी उपलब्ध नहीं करा पा रहे हैं। और इसी कारण हम देखते हैं कि हमारे देश में जो पशुओं की नस्ल है, उनकी जो किस्म है वो बहुत ही आ, हम ये कहें कि दुर्बल किस्म के जो पशु हैं वो मिलते हैं, क्योंकि उनका पालन पोषण भी अच्छी तरह नहीं हो पाता, उनके लिए चारागाह भूमि भी जो है वो हमारे देश में उनकी संख्या के हिसाब से उपलब्ध नहीं है। अब दूसरी समस्या हम देखते हैं, चारागाह का अभाव। तो अभी हमने इसके पहले पॉइंट पे ये बात की थी कि बढ़ती जनसंख्या के दबाव के कारण आवास की जो समस्या बढ़ती जा रही है, जिससे हम चारागाह भूमि को भी आवास में तब्दील करते जा रहे हैं, बदलते जा रहे हैं। हम देश में देखते हैं अपने यहाँ पर जो स्थायी चारागाह भूमि है उसका जो प्रतिशत है वो लगभग 3.9% है। मतलब जो बढ़ती हुई आबादी है उसमें हम आवास के बाद कृषि के लिए और कृषि के बाद फिर चारागाह के लिए भूमि को महत्व देते हैं। और हम ये देख रहे हैं कि चारागाह के लिए भूमि का बहुत अधिक अभाव है हमारे देश में, और इसी के लिए इसी कारण से हम देखते हैं कि जो अधिकांश पशु हैं उनका कृषि कार्य में बहुत अच्छा योगदान नहीं हो पाता, क्योंकि चारा के चारे के अभाव में, अच्छे चारे के अभाव में वो दुर्बल होते जाते हैं। उनकी जो श्रम शक्ति है, कार्य क्षमता है, वो भी निरंतर घटती जाती है। गायों में हम देखेंगे कि उनकी प्रजनन क्षमता जो है वो कम हो जाती है और जब वो बच्चों को भी जन्म देते हैं तो कमज़ोर बछड़ों को वो जन्म देते हैं।
तो ये बहुत सारी जो समस्याएँ हैं वो चारागाह के अभाव के कारण उनकी किस्म या नस्ल के कमज़ोर होने के रूप में हमें देखने को मिलती है। अब हम तीसरा पॉइंट है हमारा उत्तम नस्ल की कमी। तो इसमें हम देखते हैं, हमने बात भी की थी कि पशुओं की संख्या तो सर्वाधिक है, लेकिन यहाँ पर जो उनकी किस्म है या नस्ल है वो बहुत निम्न कोटि की हमें देखने को मिलती है। मतलब यहाँ जो पशु पाए जाते हैं वो बहुत ही दुर्बल किस्म के होते हैं और इनकी कार्य क्षमता, श्रम शक्ति भी जो है इनकी बहुत कम होती है। आ, क्योंकि हमने बात की थी पहले ही, क्योंकि इनकी संख्या बहुत अधिक है और इस कारण से आ, भूमि पर दबाव बहुत अधिक बढ़ रहा है और हम जनसंख्या के लिए आवास और आवास के बाद कृषि और कृषि के बाद हम चारागाह के लिए भूमि को महत्व देते हैं। तो चारागाह वाली भूमि का जो है हमारे देश में बहुत अधिक अभाव है और जब चारागाह भूमि का अभाव मिलता है तो क्या किया जाता है कि सभी पशुओं को एक साथ चराया जाता है। तो चारागाह भूमि के अभाव में हम देखते हैं कि जितने भी पशु हैं उनको एक साथ चराया जाता है। तो सारे पशुओं को एक साथ चराने से जितने पशु हैं उनको उनकी मात्रा के हिसाब से चारा जो है वो उपलब्ध नहीं हो पाता। तो जब आपकी भूख के हिसाब से आपको भोजन नहीं मिल रहा है, आपकी भूख अभी है ही, तो फिर आपकी कार्य क्षमता तो प्रभावित होगी ही। ठीक उसी प्रकार पशुओं के साथ भी होता है कि उनको पर्याप्त चारा नहीं मिल पाता और इस बात का असर जो है वो उनकी कार्य क्षमता पर पड़ता है और वो दुर्बल हो जाते हैं। फिर हम देखते हैं पशुओं में संक्रामक रोगों का जो है फैलाव है। चूँकि चारागाह भूमि या पशुओं के जो रहने का स्थान है वो भी बहुत सीमित है जहाँ पर पशुओं को रखा जाता है। जैसे हम गोठान की बात कर लेते हैं, गौशाला की बात कर लेते हैं, जो ग्रामीण क्षेत्र के बच्चे हैं वो इसे बहुत अच्छे से समझ पाएंगे। मतलब जो पशुओं को जिस स्थान पर रखा जाता है वो सब एक साथ ही वहाँ पर रह रहे हैं। तो अगर किसी एक पशु में किसी रोग, कोई रोग फैलता है तो साथ में बहुत सारी भीड़ इकट्ठी रह रही है, तो अगर वो रोग संक्रामक है, फैलने वाला है, तो एक पशु से दूसरे पशुओं में ये जो रोग है या बीमारी फैलती जाती है। तो हम ये देखते हैं कि बहुत से जो पशु हैं वो उचित चिकित्सा के अभाव में भी जो है मर जाते हैं, या संक्रामक रोगों का जब फैलाव होता है तो वे आ, वो ये बीमारी जो है वो सभी पशुओं को एक साथ अपनी चपेट में ले लेती है। क्योंकि भीड़ इतनी ज़्यादा है पशुओं की, जहाँ पर पशुओं को रखा जाता है वहाँ पर जहाँ हमारे उस क्षेत्र में अगर चार पशु रहने चाहिए तो हम देखते हैं कि वहाँ पर 20-20 पशुओं को एक साथ रखा जा रहा है। तो स्वाभाविक है कि कोई भी संक्रामक रोग अगर फैलता है तो अगर वो एक पशु में भी आता है तो वो उस एक पशु से उन 20 पशुओं को अपने चपेट में ले लेगा। तो ये भी हमारे यहाँ एक गंभीर समस्या है पशुओं पशु संसाधन के विषय में। और इन सभी समस्याओं को आ, का निराकरण करके इनके संरक्षण के द्वारा हम अपने पशु संसाधन को और अच्छी उन्नत किस्म का बना सकते हैं और हमारे कृषि कार्य में हो चाहे खाद्यान्न जो आपूर्ति उनके माध्यम से की जाती है उन सभी के क्षेत्र में इनका सहयोग या इनकी जो भूमिका है उनको हम और अधिक बढ़ा सकते हैं। और विशेषकर हम अपने देश में देखते हैं जब बारिश का मौसम होता है तो वर्षा ऋतु के समय में या बारिश के समय में जो संक्रामक बीमारी है एक प्रकार से हम कह सकते हैं ये पशुओं के पैरों में जिसे हम खुर कहते हैं उन खुरों में और उनमें उनके मुंह में जो है इन बीमारियों का प्रकोप जो है वो बढ़ जाता है। और इन बीमारियों के प्रकोप के बढ़ जाने से ये एक पशु में फैलता है और तेज़ी से वहाँ पर जितने भी पशु उपस्थित होते हैं उन सभी में ये बीमारियाँ जो है वो फैल जाती हैं और सभी पशुओं को अपनी चपेट में ले लेती हैं। और इस स्थिति में बहुत से जो पशु हैं वो उनका विनाश हो जाता है, वो अपने जीवन की अंतिम सांसें ले लेते हैं हम कह सकते हैं। और इस गंभीर समस्या के कारण हम देखते हैं कि हमारे बहुत से जो देशी नस्ल है, चाहे हम गाय की बात करें या भैंसों की बात करें या बैलों की बात करें, तो ये जो देसी देशी नस्ल है इनके इसी बीमारी या इसी समस्या के कारण इनके लुप्त हो जाने का भी खतरा जो है वो लगा रहता है। या हम ये देख रहे हैं कि बहुत सारी देशी नस्ल जो है वो लुप्त होती जा रही हैं।